हेलो फ्रेंट्स वल्कम टू मैँ चैनल स्वेटा स्वीप हो मैं हूँ श्वेटा और आज में एक समर कूल रेसीपी लेकाई हूं तो फ्रेंट्स आज हम बढ़ाएंगे कस्टरड कुलफी तो फ्रेंट्स इससे बनाना बहुत ही आसान है और यह थी इंग्रीडियन्स तो चलिए फ्रेंड्स इसे बनाना शुरू करते हैं तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने 500 ml के बराबर मिल्क लिया है नॉन स्टिक पैन में इसे हम बॉयल होने देंगे और इसमें से मैंने थोड़ा सा दूद निकाल लिया था अराउंड 1 फोर्थ कप के बराबर इसमें मैं 30 ग् इसमें बहुत ही अच्छा टेस्टी फ्लेवर आएगा इसमें तो मैं इसे मिल्क में एड कर दूँगी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि लम्स फॉर्म ना हो तो यह अच्छे से मिक्स हो गया है हम इसे साइड रख देते हैं और दूद को एक बॉइल आने देते हैं तो दूद हमारा बॉइल हो चुका है इसमें मैंने शुगर एट किया है यानि चीनी 150 ग्राम के बराबर अब मैं इसमें ड्राइफ फ्रूट्स एट करूँगी सम पिस्ता और बदाम एट किया है मैंने बारिक कटा हुआ अराउंड टू टेबल स्पून के बराबर इसे हम मिक्स कर लेते हैं और शुगर मेल्ट होने तक हम इसे बॉइल करते हैं तो हमें मिल्क को मीडियम टू हाइ फ्रूंड पर पका ना है अब मैं इसमें वन ची स्पून कार्डोम पौडर राइट की हूँ यानि इलआपशी का पौडर पिसा हुआ अब मैं इसमें कस्टड पौडर राइट कर दूँगी मिल्क में गुला हुआ अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे इसे कंचिनुएस टर करते हुए तो एक ठिक कस्टड हमें बनाना है अब फ्लेम को मैं आफ कर देती हूँ और इसे कंचिनुएस चला लेते हैं तो फ्लेम मैंने आफ कर दिया और इसे अच्छे से विस्क कर लेते हैं और इसे हम थंडा होने के लिए रख देंगे अब मैंने एक बोल में आइस रखा है और उसमें पानी एट किया है और एक वेसल लिया है वो भी चिल्ड होना चाहिए तो इसे मैंने अल्रेडी फ्रीजर में रख दिया था चिल होने के लिए जब भी हम क्रीम को बीट करेंगे तो हमारा वेसल बिल्कुल थंडा होना चाहिए चिल अब मैस में अमुल फ्रेश क्रीम एट करूंगी और हम नीचे में भी आइस रखते हैं ताकि हमारा जो क्रीम बने वो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट और फ्लाफी बने तो ये अमुल फ्रेश क्रीम है 250 ml के बराबर तो इसका हम उपर से क्रीम ले लेंगे और जो वाटर नीचे रह जाता है वो डिसकार्ट कर देंगे तो इसे हमें फ्रेज में रखके चिली लेना है क्रीम को तो आप देख सकते हैं नीचे का जो वाटर है वो मैं रिमूब कर देती हूँ तो उपर का क्रीम हमने ले लिया है जो थिक क्रीम है अब हम इसे बीट करेंगे स्लो टू मीडियम फिर हाई करते हुए गज़से लिया बीट करना असमें बीट करना थिल इसे अरूंड टेनमिन्ट करा ने मैंने बीट करोंगे तो ये मैंने सारा कस्टड डाल लिया है इसमें अब मैं इसे बीट करूँगी अराउंड 3-4 मिनिट के लिए अब मैं इसमें सैफरन आड़ करूँगी यानि केसर भी गोया हुआ आप चाहे तो इसमें यलो फूट कलर भी आड़ कर सकते हैं इससे बहुत अच्छा कलर आता है अब मैं इसे दुबारा दो मिनिट के लिए और बीट करूँगी तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा फलफी हो चुका है और कंटेनर हमारा हाफ से भी ज्यादा भर चुका है अब मैं इसे ग्लास में पोर कर दूँगी तो फूर ग्लासे हमारे भर चुके हैं अब मैं इसे एक बोल में डाल लेती हूँ आप चाहे तो इसमें पेपर कप्स में भी बना सकते हैं और जमा सकते हैं अब मैं इसको सील कर दूंगी फॉयल से आप चाहे तो पॉलिथिन से भी इससे रैप कर सकते हैं इससे क्रिस्टल फॉर्म नहीं होता है और हम इसे फ्रीज करेंगे 6-7 आवर के लिए अब मैं सारे कट्स लगा लेती हूँ फॉयल में ताकि हम स्टिक ढल सके इसे तो इस तरह से हमें स्टिक सेंटर पर डाल लेना है तो 4 गलासि से मैं लगा दिया है अब हम इसे फ्रीज होने देंगे तो आफटर 7 आवर हम चЕक कर लेते हैं तो हमारी कस्टड कुलफी बनकर तयार है और इसे हम निकाल लेंगे गलास से तो इस तरह से आप्छाइब रोटेट करते हुए निकाल सकते हैं या तो हमारी टेस्टी कुलफीcks कट कुलफी बन कर तैयार है यही रिचन कृमी तो इसे भीड रिलीस करते हमें अब मैं इन सब के उपर पिस्ता और आल्मंड साइट करूंगी बारिक कटा हुआ और गार्निश तो फ्रेंड्स हमारी यमी कुल्फी बनकर तयार है बहुत ही फ्यू इंग्रीडियंट्स से तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक शे सबसे पहले मिले थैंक्स फर वाचिंग